दोस्तों मेरे पास एक SAMSUNG का डिवाइस आया हुआ है जो कि इसका मॉडल है F42। तो इस डिवाइस में दोस्तों frp लॉक लगा हुआ है। तो आज की इस वीडियो में इसे हम लोग विदाउट पीसी बाईपास करेंगे, जो कि Android 11 हो या फिर 12 हो। दोस्तों ये एकदम फाइनल मेथड है जो कि आप किसी भी SAMSUNG के डिवाइसों में frp bypass करने में आपको हेल्प होगा, मदद करेगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इस डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, वैसे ही आपको सेम करना है, वाईफाई से कनेक्ट करना। उसके बाद जो अपना दो फिंगर है स्क्रीन के ऊपर में आपको अटैच करके रखना है जब तक आपका टॉक बैक एनेबल ना हो जाए, ठीक है, यानी स्टार्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना जो टॉक बैक है वो स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है Friend's, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। आपको ऐसे करके आपको बनाना है, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद इसमें आपको डबल क्लिक करना है। उसके बाद ये जो वॉइस यूज़ कमांड जो है दोस्तों, इसमें आपको क्या बोलना है कि सुनिए, गूगल असिस्टेंट ओपन यूट्यूब, ठीक है। आपका यहाँ पर यूट्यूब जो है सो ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको सबसे पहले टॉक बैक को ऑफ़ करना है। तो ऑफ़ करने के लिए आपको पता होना चाहिए वॉल्यूम अप डाउन दोनों को एक साथ प्रेस करना है, ठीक है, वॉल्यूम प्लस और माइनस को। उसके बाद इसे यूज़ करना है। अभी भी आपका टॉक बैक ऑफ नहीं हुआ, फिर से आपको सेम प्रेस करना है, वॉल्यूम अप डाउन, एकदम ऐसे ही कीजिए जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे सेम करना। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र आपका ओपन कर लेना है, जैसे कि मैं क्रोम ओपन किया हूँ। उसके बाद आपको इसके यूआरएल में आपको टाइप करना है frp file bypass simply. सबसे फर्स्ट जो लिंक मिलेगा आपको इसमें क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ओपन गैलेक्सी स्टोर, ठीक है, इसमें एलियंस जो है सो दोस्तों वर्क नहीं करने वाला, यानी ADB आपका एनेबल नहीं होगा। तो आपको इस तरीक़ा से अगर विदाउट पीसी बाईपास करना है तो जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आपको करना है। सबसे पहले गैलेक्सी स्टोर को ओपन कीजिए और ये अपडेट आता है तो इसे अपडेट कीजिए। और जैसा कि आपको पता होना चाहिए आज के वक्त में शायद मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, मैंने देखा हूँ यूट्यूब पे, जो कि अनलॉक टूल में जो SAMSUNG का जो गेम ओवर किया गया है तो वो पता नहीं वो क्या है, हालांकि वो वर्क कर रहा परफेक्ट, वो मैंने भी देखा और शायद आपको भी पता होगा। लेकिन विदाउट पीसी आप इस तरीक़े से कर सकते हैं। सभी भाई के पास अनलॉक टूल नहीं है और हो सकता है आने वाला कल में वो मेथड भी आपका काम ना करे, तो इस तरीक़ा से आप इजीली बाईपास कर सकते हैं। और पता नहीं कब क्या अपडेट आता है, ये आपको भी पता होगा कब क्या अपडेट आ जाता है जिससे मेथड काम करना बंद हो जाता है। पर आपको अगर RoSe TeCh के साथ आप जुड़े रहिएगा दोस्तों, तो जब भी कोई न्यू अगर आता है बाईपास करने का मेथड हो या फिर पीसी मेथड हो, तो मैं अपलोड करता रहता हूँ अपने चैनल पे। खैर, यहाँ पे सबसे पहले आपको जो एस नाइन लॉन्चर है वो आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। इसे अभी ओपन नहीं करना है।
अब आपको अपना जो SAMSUNG अकाउंट है उसे साइन इन कर लेना है, ठीक है। ये देखिए मैं SAMSUNG अकाउंट को साइन इन कर लेता हूँ। अब इसमें जो SAMSUNG, SAMSUNG अकाउंट जो आप साइन इन कीजिएगा दोस्तों, आ, वो अकाउंट को साइन इन कीजिएगा जिसमें दो APK को आपको सिर्फ बैकअप करके रखना है। वो दो A P K, A P K जो है दोस्तों वो क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, याद रखिएगा। अगर वर्क नहीं करता है तो मुझे कॉमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं उसे फिक्स ज़रूर करूंगा, ठीक है दोस्तों। अगर वर्क नहीं करे, जो लिंक मैं आपको देता हूं, जो भी लिंक देता हूं वो वर्क नहीं करता है तो मैं, आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उसे फिक्स ज़रूर करूंगा, ठीक है। आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलने वाला है RoSe TeCh पे, ठीक है। SAMSUNG अकाउंट को मैंने इसमें लॉगिन कर दिया। करने के बाद सिंपली इसे मैं बैक कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये बैक नहीं हो पा रहा है। फिर भी आपको वीडियो के साथ एकदम बने रहना, मैं आपको एकदम ईजी मेथड, और जैसा कि मैंने आपको कहा Android 11 और Android 12 इस तरीके से आप बाईपास कर सकते हैं। Android 10 तो आपको भी पता होगा कि बाईपास कर लीजिएगा और 9 तक आप बाईपास कर पाते हैं, ये आपको पता होगा। लेकिन जो 11 है और 12 है इसमें आपको कहीं ना कहीं अटक जा रहे होंगे बाईपास करने में। तो खैर यहाँ पर देख सकते हैं कि एस नाइन जो है अपना इसे सिंपली ओपन कर दिया, उसके बाद सेटिंग में सिंपली इन होना है आपको। और आप देख सकते हैं कि SAMSUNG अकाउंट को मैंने लॉगिन करके रखा हूँ, सेम ऐसे करना है। और ये जो दो APK है जो दोस्तों, इससे आपको अपने इस SAMSUNG अकाउंट में बैकअप कर लेना है। अब बैकअप कैसे करना वो बेहतर आपको पता होगा, ठीक है। ये कोई बड़ी बात नहीं है बैकअप करना। इन दो APK को जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसे आपको अपने SAMSUNG अकाउंट में बैकअप रखना है, ठीक है। बैकअप कर लेना है, इजी है, क्योंकि ये दो APK ही आपका FRP को बाईपास करेगा। अब आपको एसेसिबिलिटी में आना है और यहाँ पर जो शॉर्टकट है वो आपको ओपन करना है। ये देखिए शॉर्टकट कैसे ओपन करना है, सिंपली आप इसे बैक कीजिए और ये देखिए इसे ऑन कर दीजिए और उसके बाद साइड में क्लिक करके ये देखिए नीचे में आपका शॉर्टकट बटन जो है वो एनेबल हो चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, बैक होना है। उसके बाद ऐप्स भी आपका वर्क नहीं करेगा, ये सबको पता है। उसके बाद अकाउंट्स में आना है। अकाउंट में आने के बाद ये देखिए रीस्टोर प्लस जो नीचे शॉर्टकट है, दोनों को एक साथ प्रेस करना है, ठीक है। ये देखिए एक साथ मैं प्रेस कर रहा हूँ, अपडेट नहीं करना है आपको, अपडेट का ऑप्शन आता तो ये देखिए हो चुका है। उसके बाद आपको रीस्टोर और प्लस इंस्टॉल कर लेना है। जो भी आपका जो APK है, जो Notification Bar है और जो डिसेबल प्रो जो है दोस्तों, वो मैं आपको दिखाया था पिक्चर में। ये दोनों जो मैंने APK आपको दिया हूँ, ये दोनों को अपने इस डिवाइस में बैक इंस्टॉल कर लेना है इस तरीक़ा से। अब थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि मेरा कुछ डिवाइस में शायद ज़्यादा मतलब मैं बैकअप करके रखा हूँ, इसीलिए थोड़ा कुछ समय ले रहा है, क्योंकि आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा MB साइज़ है यहाँ पर। तो खैर आपको दो APK ही रखना और कुछ नहीं रखना अपने SAMSUNG अकाउंट में, ताकि जल्दी हो जाए।
और वीडियो के दरमियान कोई भी प्रॉब्लम लगता है तो बेफिक्र होकर अपने भाई को बोल सकते हैं, मैं उससे ज़रूर फिक्स करूँगा। और, और भी आगे जो भी आपका प्रॉब्लम होता है मुझे ज़रूर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अब आपको फिर से एसेसिबिलिटी में आना है। उसके बाद ये देखिए, ये जो Notification Bar है सिंपली इसे ऑफ रहता है, इसे ऑन कर लेना है, ठीक है। ये आपका काम हो गया, एकदम ध्यान से देखिए। अब आपको यहाँ पर प्राइवेसी में आना दोस्तों, ठीक है। प्राइवेसी मैनेजर जो है सिंपली इसमें आना है, सबसे फर्स्ट में ऊपर में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फाइल का ऑप्शन लिखा रहेगा, और उसके बाद show system apps, show system जो लिखा हुआ है सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आइएगा और जो आपका मैं आपको दिखाता हूँ किसे आपको परमिशन देना है यानी अलाउ करना है, वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए पैकेज डिसेबल प्रो जो है दोस्तों, सिंपली इसमें आपको क्लिक करना है, इसे अलाउ कर देना है, ठीक है। ये आपका काम हो गया। अब आपको क्या करना है भाइयों, बैक हो जाना है। ये देखिए मैं बैक कर रहा हूँ, ठीक है। कोई बात नहीं है, ये आपको पूरा ही बैक कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है। वापस से आप सेम तरीक़ा से जैसे आप आ, सेटिंग में जैसे आप गैलेक्सी स्टोर तक पहुँचे थे वैसे आपको सेम होना है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। ये देखिए मैं ऐसे ही गया था, ठीक है। फिर आपको गूगल असिस्टेंट बोलना है, गूगल असिस्टेंट आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद ओपन यूट्यूब, ठीक है। उसके बाद आपका जो टॉकबैक है उसे ऑफ़ कीजिए। उसके बाद इसमें आपको क्लिक कर देना है टर्म्स ऑफ सर्विस में। उसके बाद आपको गैलेक्सी स्टोर फिर से ओपन करना है। ये देखिए मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, गैलेक्सी स्टोर सिंपली ओपन कीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो आपका लॉन्चर है इसे ओपन कर लीजिए, ठीक है। बैक कर दिया, कोई बात नहीं है, आप आ जाइए। हो सकता है आपका बैक ना करे, लेकिन मेरे इस डिवाइस में बैक कर दिया, कोई बात नहीं। अब उसके बाद Notification Bar जो है आपको सिंपली इसमें क्लिक करना है, इसे एक बार और परमिशन देना है। ये देखिए नोटिफिकेशन जो लिखा हुआ है इसमें आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद ये जो है इसे आपको परमिशन देना है, अलाउ करना है। उसके बाद इसे इसका काम हो चुका है ख़त्म। ये देखिए यहाँ पर इसका काम हो गया ख़त्म। ये देखिए आपका जो वाईफाई ऑफ ऑन करने का ऑप्शन है वो एनेबल हो चुका है सिंपली, ठीक है। ये देखिए सबसे पहले वाईफाई को ऑफ़ कर दीजिए, सिम वगैरह लगा हुआ है तो उसे निकाल कर काम कीजिएगा, ठीक है। वाईफाई मैंने ऑफ़ कर दिया और ये जो पैकेज डिसेबल है सिंपली इसे आपको ओपन करना है। ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, वापस आपको वाईफाई ऑन कर देना है। ये देखिए मैं ऑन कर दिया हूँ, थोड़ा वेट कीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिए, उसके बाद आपको आगे जो है वो स्टेप को फॉलो करना है, ठीक है। ये देखिए एग्री, उसके बाद थोड़ा सा इस जगह पर भी वेट कीजिए जब तक कोई ऑप्शन आए नहीं। ये देखिए, ठीक है, अपना ऑन हो चुका है। ये प्लीज़ वेट बता रहा है।
मैं वॉइस अपने हर वीडियो में इसलिए देता हूँ ताकि ऐसे कोई भाई ना हो जिन्हें समझ में ना आए, फिर भी नहीं समझ में आता है तो बेफिक्र होकर कमेंट कीजिए। आप यहाँ पर आपको सेटअप लिखना है, ये देखिए S E T U P लिख देना है, ठीक है। सिंपली आपको सर्च में टाइप करना है। उसके बाद इसमें आपको क्लिक कर देना है। सबसे फर्स्ट में एंड्रॉयड सेटअप जो है, उसके बाद ये जो है Samsung सेटअप जो है दोस्तों, आपको सिंपली इसमें करके यहाँ पर क्लियर कर दीजिए इसे और बैक हो जाइए। बस इतना ही काम था आपका। ये देखिए मैं बैक होता हूँ, यहाँ पर दो ऑप्शन मिला, सिंपली आपको इसमें Samsung सेटअप जो है इसमें क्लिक कीजिएगा और उसके बाद आपका एफ आर पी जो है वो इजीली बाईपास हो चुका है। हो गया ख़त्म कहानी आपका। यानी इस तरीक़े से आप विदाउट पीसी Samsung के किसी भी डिवाइसों का एफ आर पी को निकाल सकते हैं, जो कि Android 11 हो या 12 हो, जो भी लेटेस्ट सिक्योरिटी हो दोस्तों। और मैंने इस डिवाइस में परफेक्ट वर्क कर रहा है। ये क्वालकॉम बेस्ड चिपसेट है, इसमें ये जो F42 जो है दोस्तों फाइव जी, ये क्वालकॉम है। तो एक्साइनोस हो या क्वालकॉम हो या एम टी के हो, एम टी के तो अगर आपके पास आता है तो पीसी से भी आप निकाल सकते हैं। लेकिन एक्साइनोस का जैसा कि आपको पता होगा डाउनग्रेड करना पड़ता था। अभी खैर बहुत सारा मेथड भी आ चुका है, ऑनलाइन रेट भी प्राइस जो है सो भी कम हो चुका है दोस्तों। लेकिन अगर आपको कोई भी सर दर्द नहीं लेना है, सिंपली बाईपास करना है तो इस तरीक़े से आप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर लॉक वगैरह भी मैं आपको इसलिए चेक करा दे रहा हूँ कि ये परफेक्ट वर्क कर रहा है दोस्तों। और मैं अपने हर वीडियो में आप, आप भाइयों से, आप ही लोग से ही रिक्वेस्ट कर सकता हूँ दोस्तों, किसी और से तो नहीं। तो अभी तक आपने हमारे RoSe TeCh को Support Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि ऐसा ही वीडियो RoSe TeCh पे अपलोड होता है जो कि आपके काम का हो। तो ज़रूर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें। तो फिलहाल इसमें लॉक भी लग चुका है, यानी एफ आर पी जो है वो कंप्लीट निकल चुका है। फिलहाल आप लोगों को बताने के लिए मैं दिखा रहा हूँ कि लॉक हो चु-, हो रहा है, ठीक है। अब आपको एक बार अपने इस डिवाइस को फॉर्मेट ज़रूर कर लीजिएगा, यानी रीसेट कर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद कस्टमर को दीजिएगा या आपका खुद का है तो यूज़ कीजिएगा। फिलहाल मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.